तो आज जा रहे हैं शिव खोला की तरफ जो रंगटंग होके आगे जाना पड़ता है पर पूरा बारिश का मौसम है थोड़ा सा रिस्की है पर हम लोग जा रहे हैं हम लोग रंगटंग आ चुके हैं रंगटंग से थोड़ा सा चेक पोस्ट है वहां से हम लोग को राइट हैं सीधा उपर उटना है अब यह देख सेटो जो उपर का दिख रहा है वहीं से हमें आगे जाना है यह बो क्रॉसिंग है जहां से हमने न एकदम सीधा स्टिफ सामने रस्ता जाती है दाजिलिंग यह जाती है शिव खोला की दडब तो सीधा आप देख पार हो ना कितना एकदम स्टिफ है यह रस्ता बीच में एक जगह रुके और वो रुकते ही ना आपको दिखाएं दे कि वहाँ पर हमें क्या दिखा है और जहां पर रुके हैं वहां से एकदम यह व्यूव हमको दिख रहे है जहां पर दिख रहे हैं कि बादल जा रही है पूरा पहाड माउंटेन और इस रोड से हम लोग ओपर जा रहे हैं सीधा चारों तरफ ग्रीन ग्रीन और ग्रीन यह रहा भाई उदास मेरा राइडर दुजारा अंबर आलम राइड तो वो लाइव हो रहा है तो कहना क्या चाहते हैं मैं कहना का चाहरा वह कि यह थुदध लाइड साइट का दर बना हुआ है हमारे और काफी टफ राइडिंग होने वाला है और थोड़ा सा मैं थ्रिल फिल कर रहा हry कैसे चलाऊं है आप तो राइडर जाना ही है तो थोड़ा थिल फिल करना ही है तो चलते हैं आगे आगे कब पुरा रोड आप लोगों को दिखाते हैं को दिख रहा है मौर सामने दाव रहा हूं जा रहा हूं एक अजीबो गड़ी मकडी है यह मतलब स्पाइडर पता नहीं बात में काट लेगा ना क्या करेगा तो हम तो निकल पड़ें लेकिन बारिश चाली हो चुकी है पता नहीं जहां तक जाना था वहां तक जा पाएंगे क कि नहीं पर लुक अट दव्यू लुक अट दव्यू पूरा बादल से ढख चुका यह जगा पूरा आगे चलते हैं राइडर फोन पर बिजी हो गया अपने काम में तो पूरा वह सीधा उपर जाके ना कहां कहां जाना यह रस्ता कभी गय भी नहीं है वह चेक करतें आगे आगे और आपको पूरा दिखाते हैं रोड़ करते हुआ करके हैं शिवखोला का रोड थोड़ा था ना रोड तूटा-फूटा है पहले रोड और भी खराबता भी ठीक हुआ है तो बहतर है रिस्क ना लेके उतर जाने ही भैतर है पता नहीं कब कहां पर क्या होगा और यह है आसफालोस का व्यूव वेट कर रहा है राइडर मेरे लिए क्या है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि कर दो कर दो कि कर दो है यह शिवखोला का ही रूट है और एक तगड़ा वाला ना व्यूपाइंट मिला है यहाँ पे जहाँ भी खड़े हो जाएगा वहीं पे आपका व्यूपाइंट है यह देखें बहुत जवर्दस्त बहुत ही जवर्दस्त यह थोड़ा अनेक्स्प्लोड जगह है यह सब लोग यहाँ पे कम आते हैं पूरा उधर बारिश था इधर बारिश नहीं हो रहा है इधर देखेंगे तो चाय का वगान पहड़ पर ही जो रिवर उपर से दिखाया था वही रिवर यहाँ पे यही शिप खोला है रुख जाए यहाँ पे एक बड़ यही शिप खोला है यहाँ प्लेस अमेजिंग रिवर लेखेंगे दोनों अलग अलग जगा से ना पानी आ रहा है एक इधर से आ रहा है और एक सामने से आ रहा है और मीठ होके वह आगे जा रहा है उससाइड नीचे जा सकते के नहीं पता नहीं है फिलाल और यह है ओपोजिट साइड आप दा रिवर ठीक है जहां जिस सारीके से पानी आ रहा था बारिश का पानी है पूरा ही है अमेजिंग लिए क्योंब हैसारै का रहासे क काती बार्या रहा है वंगा